दुनिया भर में हज करने के लिए सौधी अरब गैं मुसलमानों के लिए साल तेज गर्मी एक बड़ी चुनौती बनकर सामने आई है गर्मी में सौधी अरब के मक्का में हज करने पहुँचे शाड़े 500 यात्रियों की मौत अब तक हो चुकी है हजारों की संख्या में हाजियों को गर्मी के वज़े से हुई बिमारियों का सामना भी करना पड़ा है सौधी अरब में पढ़ रही गर्मी ने तमाम इंतजाम के बापजूद पिछले साथ भी 240 हज यात्रियों की जान ले री थी इस साल ये संख्या और ज़्यादा हो गई है इस साल हुई मौतों में 223 नागरिंग मेसर और 60 जॉडन के है इसके लाबा इरान, इंडोनेशिया और सेनेगल के तीर स्यात्रियों की भी मौते हुई है साथी मिज जिस तरह से तापान में विर्दी हो रही है उसे देखते हुई ये कहा जा रहा है कि आने वाले सालों में हज यात्रा बेहद मुश्किल होज साबित हो जाएगी इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट की माने तो साथी स्टेट टीवी ने बताया है ये चुनाती आने वाले सालों में और भी ज़्यादा बढ़ सकती है जर्नल आफ ट्रैवल एंड मेडिसीन के 2024 की एक रिसर्च के इंसार गर्मी से ने पटने की जो रणीती दुनिया भर में बन रही है बढ़ता वैश्विक तापमान उन रणीतियों से आगे ही निकल सकता है और इसका सीधा असर सौधी जैसे गर्म देश पर होगा जियो फिसकल रिसर्च लेटर्स के 2019 के एक अध्यर में ये का गया है कि जलवाई परवतन के कारण शुस्क सौधी अरफ में तापमान बढ़ने से हज करने वाले तीस यातियों को अतितिक खत्रे का सामना करना पड़ेगा इस साल जिस तरह से तितिक गर्मी के कारण मौते हुई है उसक और सौधी अस्पतालों में भीड़ बड़ी है उसे देखते वे ये दावा भी एक्सपर्ट कर रहे हैं कि कम से कम बजूर्गों के लिए आने वाले सालों में हज का ना पूरी तरह से नामुम्किन हो जाएगा हज का इसलाम धर में बेहत महत है हर साल लाकों मुसल्मान धार में एक अनुस्ठान करने के लिए मक्का जाते हैं इस साल गर्मी ने तीर्थ यात्रियों के लिए मुश्किल बढ़ा दी है 50 को चूरा तापमांद खासतोर से बुजुर्गों के लिए मुश्किल पैदा कर रह सौधी अफसरों ने सभी हाजियों को छाते इस्तमाल करने की सला दिया इसके लावा उन्हें लगातार पानी पीने और धूप से बचने के लिए कहा जा रहा है इन सब के बावजूद भी बड़ी संक्या में हाजी हज की रस्मों के दौरान बिमार पड़ रहे हैं हज के रास् वीजा प्रकोरियाओं को नदरंदाज कर आने वाले यात्रियों को वातान फूली सुविधाओं तक पहुच नहीं मिल पाती है यह अनके लिए मुश्किल बन्ती है मिसर, के एक राज्य नेक ने कहा कि बिना पंजी करत वाले तीरत यात्रियोंने मिसर में मरने वालों की मंदित मौते हुई है बेराल इस तरह से गर्मी का बढ़ना और मौतों का अगड़ा इतना जादा पहुचना सौधी अरब में हज को ले करके एक बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है